दोस्तों अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडियाज और नहीं जैनकारी के वाला के लिए दोस्तों अगर आप एक अच्छा बिजनिस की बात करें कैसे प्रॉफिट कमाया जाता है दोस्तों अगर आप एक अच्छा बिजनिस पहले साल से ही अच्छी कमाई करना चाहते हैं तो ये जरी समय है अपरेल से न.'या के ताथ लोगो होगा ही लेकिन साथ ही अप्रेल से निया एजुकेशन लेजर भी शुरू होगा दोस्तों यदि आप एजुकेशन से जुड़ा बिजनस अप्रेल से पहले ही शुरू कर देते हैं तो अप्रेल शुरू होते ही आपको अच्छा खासा रेटर्न आना शुरू हो जाएगा ऐसे 1900 सरकार की युज़नों के तरह लोन भी असानी से मिल जाता है जिस कारण आपको अपना इन्वेस्टेमट भी कम करना पड़ता है दोस्तों अपरेल से नोटबूक की डिमांड काफी बढ़ जाती है यदि आप मार्च में यह बिन शुरू करते हैं तो एक मां में आप अपना बिजनस अच्छी तरह से जमा सकते हैं इस एक मां के दोरान आप अपना गट्रक भी खड़ा कर सकते हैं और अच्छी कासी प्रोडक्शन भी कर सकते हैं ताकि डिमांड होने पर आपके पास नोटबूक की कमी ना हो जाए दोस्तों वैसे तो नोटबूक की डिमांड पूरे साल बनी रहती है दोस्तों अगर आप नोटबूक का विजना शुरू करना चाहते हैं तो आपके पास कम से कम 4 लाग रुपए तो होने ही चाहिए इसके बाद आप मुद्रा स्किम के तरफ बैंकों से लोन के लिए अपलाई कर सकते हैं दोस्तों सरकार द्वारा त्यार की हुई प्रजोक्ट रिपोर्ट के मुताबिट आप 9 लाग रुपए वर्किंग केपिटल लोन और 3 लाग पचाजार रुपए ट्रम लोन ले सकते हैं इस तरहें आप लगबग 16 लाग पचाजार रुपए का प्रजोक्ट शुरू कर सकते हैं दोस्तों इसके लिए आपको अपनी फरम का रिजिटेशन कराना होगा वैसे आप सरकार ने ओनलान रिजिटेशन शुरू कर दिया है जिसका रिजिटेशन कराना बहती असान होगया है इसके बाद आपको मशीन ली खड़ी दिनी होगी एक पेपर कटिंग मशीन जिसकी कीमत लगबग 85,000 रुपए है इसके अलावा आटोमेटिक बैंडिंग मशीन की कीमत लगबग 2,80,000 रुपए है इसके बाद नंबरिंग मशीन जो लगबग 5,000 रुपए है वो लेनी होगी दोस्तों उसके बाद आपको मैनुवल, सप्लाय, कॉम्बो, प्रेश वाइंडर सबकी कीमत 15,000 रुपए होगी इस तरह आप कुल 3,90,000 रुपए में शारी मशीन ली खरीज सकते हैं इन सबके अलावा आपको लगबग 50,000 रुपए का फरनीचर भी खरीदना होगा इसके साथ साथ आपको नोटबुक बनाने के लिए 3,50,000 रुपए का रोव मेटरियल भी लेना होगा जिसमें पेपर, कवर पेज, जूट वाइन, आयरंग वाइर, वाइट पौडर और कपड़ा भी शामिल है आप इतनी लागट में 2,000,000 नोटबुक, 40,000 रिकोर्ड बुक और 40,000 नोटपेड त्यार कर सकते हैं रिपोर्ट के मताबिक आप 1,500 पेज की नोटबुक की होलसेल किमत 22 रुपए 5 पैसे और 100 पैस वाली रिकोर्ड बुक की कीमत 32 रुपए और 50 पैस की नोटपेड की कीमत 3 रुपए रख सकते हैं यदि आप एक साल में ये सब बेज देते हैं तो आपको सारे खर्च निकालने के बात लगबग 7,20,000 रुपए का मुनाफ़ा होगा जो हर साल बढ़ता जाएगा क्योंकि पहले साल में मशीनों का खर्च भी तो जोड़ा गया है और विक्री की बात करें तो आप बड़े बड़े होलसेलर से समप्रा करके अपना माल असानी से बेज सकते हैं या आप स्कूलों और गवर्णमेट स्कूलों से कॉंटेक्ट कर सकते हैं इस तरह आप अपना माल बेज सकते हैं और एक अज़े बिजनस के साथ अच्छी खासी कमाई भी कर सकते हैं बागी से हम जानते हैं दोस्तों क्या क्या करना होता है झाल झाल करो तो जो बहुंग करेंगाने बित कामाच ? किया है तो प्ली चनलों सब्सक्राइब लिए तगने वेस्के परोच नोश्राम को मिलता रहे जिए पहले से चनलों सब्सक्राइब कलिया उनका पुबद दिन्यवाद माफ सपिर रहाँ को नीवद साथ अब तक के लिए जहिंद वांद मात्रम